तो एक भजन गाएंगे हम लोग, आप लोग को पेपर्स मिले होंगे तो शेयर कर लीजिए। अगर किसी के पास मोबाइल में है वैष्णव सॉन्ग तो उसमें देख सकते हैं, गोविंद हरि गोपाल हरि जय जय देव हरि वाला, ठीक है। गोविंद हरि गोपाल हरि, गोविंद हरि गोपाल हरि, गोविंद हरि गोपाल हरि, जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। वंदे कृष्णानंद कुमारा, वंदे कृष्णानंद कुमारा, नंद कुमारा मदन गोपाला, नंद कुमारा मदन गोपाला, मदन गोपाला मोहन रूपा, मदन गोपाला मोहन रूपा, मोहन रूपानंद कुमारा, मोहन रूपानंद कुमारा। जय जय देव हरि, जय जय देव हरे। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। जय प्रभु दीन दयाल, जय प्रभु दीन दयाल हरि। जय प्रभु दीन दयाल हरि। गोविंद हरि गोपाल हरि। गोविंद हरि गोपाल हरि। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। जय राम हरि जय कृष्ण हरे। जय राम हरि जय कृष्ण हरे। जय जय शचीनंदन गौर हरि। गौर हरि गौर हरि। गौर हरि गौर हरि। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। गोविंद हरे गोपाल हरे। गोविंद हरे गोपाल हरे। जय जय देव हरे, जय जय देव हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. बोलिए जागो। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Prabhupada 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 Prabhupada. Nitai Gaura Hari बोल हरि बोल हरि बोल गौर हरि बोल। निताई गौर प्रेमानंदे। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर सत ग्रेस अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की, श्री श्री राधा पार्थसारथी भगवान की, श्री श्री गौर निताय पंचतत्व की, श्री श्री सीताराम लक्ष्मण हनुमान की, जगत गुरु Srila Prabhupada transcendental book distribution marathon की, निताई गौर प्रेमानंदे। All glories assembled devotees Hare Krishna, all glories assembled devotees Hare Krishna, all glories, all glories, all glories to Shri Guru and Gauranga Nitai Gaur Premanande. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. तो हम अध्ययन करने जा रहे हैं Srimad Bhagavatam स्कंद चार अध्याय उनतीस और श्लोक संख्या है वन बी। तो ये वन बी का क्या रहस्य है बताएंगे बाद में। भक्ति कृष्ण दया जीवेशु अकुण्ठ ज्ञान आत्मनि। यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृतेः। भक्तिः कृष्णदया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञान आत्मनि ज्ञानम् अकुण्ठ ज्ञानम् आत्मनि। यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृतेः। भक्तिः कृष्णदया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञानमात्मनि यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृतेः। ते कृष्ण अपवर्गस्तु संसृतेः। दया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञानमात्मनि यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृते। ते कृष्ण दया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञानात्मनि यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृते। भक्ति कृष्णे दया जीवेषु अकुण्ठं ज्ञानमात्मनि यदि स्यात् आत्मनो भूयात् संसृते। भक्ति कृष्ण दया जीवेषु कुण्ठ ज्ञानमात्मनि यदि स्यात् आत्मनो भूयात् वर्गस्तु संसृतेः। भक्ति कृष्ण दया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञानमात्मनि यदि स्यात्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृते। माताजी भक्ति कृष्ण दया जीवेषु अकुण्ठ ज्ञानमात्मनि वर्गस्तु संसृते। भक्ति कृष्ण दया जीवेषु अकुंठम ज्ञानमात्मनि। यदि स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृते। भक्ति कृष्ण दया जीवेषु अकुंठ ज्ञानम आत्मनि। मुक्ति स्यात् आत्मनो भूयात् अपवर्गस्तु संसृते। शब्दार्थ, भक्ति ही भक्ति, कृष्णे कृष्ण में दया दया, जीवेशु अन्य जीवों पर, अकुंठ ज्ञानम पूर्ण ज्ञान, आत्मनि आत्मा का, यदि यदि स्यात् हो, आत्मनः आत्मा का, भूयात हो, अपवर्गः मोक्ष, तू तब संसृते है भौतिक जीवन के बंधन से। अनुवाद तात्पर्य his divine grace अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की। यदि जीव का विकास कृष्ण भक्ति में होता है और वो अन्यों पर दयालु होता है, यदि उसका आत्म साक्षात्कार का आध्यात्मिक ज्ञान पूर्ण होता है तो उसे संसार के बंधन से अविलंब मोक्ष प्राप्त हो जाएगा। पीछे दोहराइए, यदि जीव का विकास कृष्ण भक्ति में होता है और वो अन्यों पर दयालु होता है, यदि उसका आत्म साक्षात्कार का आध्यात्मिक ज्ञान पूर्ण होता है तो उसे संसार के बंधन से अविलंब मोक्ष प्राप्त होता है। तात्पर्य इस प्रकार है, इस श्लोक में दया, दया जीवेशु का अर्थ है अन्य जीवों के प्रति दया, जिसमें सूचित होता है कि यदि जीव आत्म साक्षात्कार में प्रगति करने का इच्छुक है तो उसे अन्य जीवों के प्रति दयालु होना चाहिए। इसका यह अर्थ हुआ कि उसे अपने आप पूर्ण बनकर तथा कृष्ण के चिरदास के रूप में अपनी स्थिति को समझने के बाद इस ज्ञान का उपदेश करना चाहिए। इसका उपदेश करना ही जीवों के प्रति वास्तविक दया दिखाना है। अन्य प्रकार के मानव कल्याणकारी कार्य शरीर के लिए क्षणिक लाभप्रद हो सकते हैं, किंतु जीव के आत्मा होने से मनुष्य वास्तविक दया तभी दिखा सकता है जब वह उसे आध्यात्मिक स्थिति का ज्ञान करा दे। जैसा कि चैतन्य महाप्रभु ने कहा है, जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास। प्रत्येक जीव स्वाभाविक रूप से कृष्ण का दास है। मनुष्य को इसका अनुभव करना चाहिए और जनसमूह में इसका उपदेश देना चाहिए। यदि कोई यह अनुभव कर लेता है कि वह कृष्ण का नित्य दास है, किंतु इसका, उसका उपदेश नहीं देता, तो उसका साक्षात्कार अधूरा है। अतः श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर गाते हैं, दुष्ट मन तुम्ही किसेर वैष्णव, प्रतिष्ठार तरे निर्जन घरे, तब हरिनाम केवल कैटव। ये हे मेरे मन, तुम कैसे वैष्णव हो? तुम झूठी प्रतिष्ठा तथा भौतिक ख्याति के लिए एकांत स्थान में हरे कृष्ण मंत्र का जप कर रहे हो। इस प्रकार जो लोग उपदेश नहीं देते उनकी आलोचना की जाती है। वृंदावन में ऐसे अनेक वैष्णव हैं जो उपदेश करना पसंद नहीं करते, वे हरिदास ठाकुर की नकल करते हैं। एकांत स्थान में उनके तथाकथित जप का वास्तविक फल यही होता है कि वह सोते हैं और स्त्री तथा धन का चिंतन करते हैं। इसी प्रकार जो मंदिर में पूजा करता है और जनसमूह के हितों को नहीं देखता अथवा भक्तों को नहीं पहचानता, वह कनिष्ठ अधिकारी कहलाता है। अर्चायम हरेर पूजाम यह श्रद्धा यते तद्भक्तेषु चान्येषु च भक्त प्राकृत स्मृतः। भागवत ग्यारह दो सैतालीस में कहा गया है। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। हरे कृष्णा। तो ये ग्रंथ जो Srimad Bhagavatam स्कंद चार अध्याय उनतीस, इसका शीर्षक है नारद तथा राजा प्राचीनबर्हि के मध्य वार्तालाप। और इसमें वर्णन किया जा रहा है किस प्रकार नारद मुनि प्राचीन राजा प्राचीनबर्हि को सिखा रहे हैं किस प्रकार कृष्ण भक्ति का किया जाए, क्योंकि वह यज्ञ आदि में लगे हुए हैं, कर्मकांड आदि में लगे हुए थे, और उनका जो उनको ये नहीं पता कि जीवन का मुख्य लक्ष्य क्या है। तो मुख्य लक्ष्य को सिखाने के लिए नारद मुनि उनको शिक्षा दे रहे हैं और बता रहे हैं कि वेदों में वर्णित जो भी कार्य है उसमें सबसे सर्वोत्तम कार्य जो है वो कृष्ण की भक्ति करना है। उससे सभी प्रकार की आपको चिंताएं हट जाएगी, एंग्जाइटी हट जाएगी और साथ साथ में आपको जीवन का लक्ष्य, मनुष्य जीवन का लक्ष्य प्राप्त होगा। तो इसलिए ये श्लोक बता रहे हैं। ये श्लोक जो वास्तविक रूप में लिया गया है, ये श्लोक मैंने बताया था, जैसे वन बी यहाँ लिखा है, वन बी सब कंफ्यूज हो जाते हैं, वन बी श्लोक कैसा है। Srimad Bhagavatam इस अध्याय में मध्वाचार्य संप्रदाय के विजय ध्वज तीर्थ, श्री विजय ध्वज तीर्थ जो हैं, हमें एक आचार्य हुए हैं उस परंपरा में, उन्होंने चार श्लोक एडिशनल लिखे हैं इसमें, ताकि इसके श्लोकों को ज़्यादा अच्छे से समझाया जा सके। जो दो श्लोक है जो हैं वो लगभग पैंतालीसवें श्लोक के बाद दो श्लोक हैं और सेवेंटी नाइन जो श्लोक है उन्यासी श्लोक के बाद, श्लोकों के बाद फिर ये दो श्लोक लिए गए हैं। उसमें से ये पहला श्लोक जो है वो है, इसमें वर्णन किया गया है कि जो व्यक्ति अगर कृष्ण भक्ति प्राप्त कर लेता है या उसका विकास हो रहा है, उसमें लगा हुआ है, उसको क्या करना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर नारद मुनि उनको भक्ति के बारे में सिखा रहे हैं, तो इसलिए वर्णन किया जा किया जा रहा है कि कोई भक्ति में लगा हुआ है और विकास हो रहा है तो अपने लिए वो व्यक्ति ऐसा नहीं कि कंजूस बने, अपने ही लिए सोचे हो, उसको अन्यों के बारे में सोचना चाहिए। इसलिए श्लोक में वर्णन किया, यदि जीव का विकास कृष्ण भक्ति में हो रहा है और वो अन्यों पर दयालु होता है और यदि उसका आत्मा साक्षात्कार का आध्यात्मिक ज्ञान पूर्ण होता है तो अविलंब मोक्ष प्राप्त करेगा, बंध, सारे संसार के बंधन से मुक्त हो जाएगा। लेकिन जो सिर्फ अपने भजन में लगे हुए हैं शायद उनका मुश्किल हो जाएगा, जैसा कि प्रभुपाद जी यहाँ बता रहे हैं, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने भी बताया। क्योंकि अन्यों को दया दिखाना ये बहुत महत्वपूर्ण कार्य है, क्योंकि सिर्फ हम अपने मुक्ति के लाभ में लगे रहेंगे तो ये इतना ही उत्तम कार्य नहीं, इतना प्रशंसनीय नहीं है। हाँ, जैसा कि कई बार चर्चा किया जा चुका है कि जो लोग अपनी मुक्ति के कार्य में लगे हैं वो जंगल में चले जाते हैं, लेकिन चलो वो अपना उद्धार हो भी सकता हो भी जाए, लेकिन जो वो दे सकते हैं संसार को वो नहीं दे पा रहे हैं। जो उनके पास है, जो आध्यात्मिक ज्ञान जो उन्होंने प्राप्त किया है वो दे सकते हैं, पर उसको दे नहीं रहे हैं। एक प्रकार का ये एक प्रकार से हिंसा है। जो आपके पास संसार में लोग भूख से मर रहे हों और आपके पास भोजन हो और आप भोजन सारा जंगल लेके चले जाएं, तो एक प्रकार की हिंसा है उन भूखे को छोड़ देना। तो ठीक इसी प्रकार यहाँ पर प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि अन्यों पर दयालु होना चाहिए और भक्ति ज्ञान का उपदेश देना सबसे ज़्यादा बड़ा दया का कार्य है, सबसे बड़ा दया का कार्य है। क्योंकि और कोई भी कार्य आप जब करते हैं वो टेम्परेरी सॉल्यूशंस हैं उसके, क्षणिक उसके असर पड़ेगा। आप किसी भूखे को खाना खिला देते हैं, ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि भिखारी है, गरीब है, उसको हम भोजन खिलाएंगे तो ये बहुत ही पुण्य कार्य है। लेकिन भोजन खाने के बाद उसके रिएक्शन अलग अलग हो सकते हैं। एक तो अगर मान लीजिए वो चरित्र में अच्छा नहीं हो तो गलत काम करने के लिए उतारू हो जाएगा, शरीर में शक्ति आएगी।
कल कौन खिलाएगा? आज आपने खिला दिया। अगर आप उस भिखारी को, उस गरीब को खिलाना चाहते तो घर ले आइए, घर में रख के जिंदगी भर खिलाइए, आप नहीं खिला पाएंगे। क्योंकि जिनके माता पिता भी बच्चे को देखते हैं कि बड़ा हो गया और घर में बैठ कर खा रहा है तो माँ बाप से निकाल लेते हैं, जाओ नौकरी करो। जब माता पिता जीवन भर खिलाने की जिम्मेदारी ले लेते हैं कि खुद कमाओ इसलिए कहते हैं, तो हम क्यों किसी को भोजन देकर, भीख देकर उसको प्रोत्साहित करें? ट्रेन में भी लिखा रहता है गरीबों को, भिखारियों को धन दे के प्रोत्साहित ना करें, पैसे दे के प्रोत्साहित ना करें, क्योंकि हम उनको लाचार बनाते हैं। लेकिन अगर उनको ज्ञान दें, ये अकुंठ ज्ञानम देखा जाए या वैकुंठ ज्ञानम दें, ये महत्वपूर्ण ज्ञान दें, तो उससे उसका जीवन सुधर सकता है। वो अपने जीवन के लक्ष्य के बारे में चिंतन करेगा। जैसे मान लीजिए कोई शिशु है, बच्चा है, वो किसी कारणवश से गुम हो गया है और रो रहा है एक स्थान पर बैठकर। अब उसके पास जाएं, उसको दूध पिला दें, भोजन दे दें, घर आ जाएं। कल जाएं, फिर दूध पिलाएं, भोजन दें, वापस आ जाएं। देखने में कितना अच्छा लगता है कि वह कितना दयालु है। लेकिन अब उसको, उसको उठाएं, उस बच्चे को, और लेकर जाएं, उनके माता पिता के पास ढूंढें और माता पिता के पास पहुंचा दें, तो उसे भूख और चिंता और उदास रोना कुछ नहीं होगा उनके जीवन में, सुखी सुख होगा, क्योंकि वो अपने माता पिता के पास पहुंच गया। तो ज़्यादातर संसार में जो दया की भाव दिखते हैं वो इसी प्रकार का दया का भाव रहता है कि भोजन दे दो, कपड़ा दे दो, अनाथालय खोल दो। लेकिन हम ये नहीं बताना चाहते हैं कि उसके वास्तविक जीवन का लक्ष्य क्या है, उनके असली माता पिता कौन है, ये नहीं बता रहे हैं। तो इसलिए ये जो अकुंठ ज्ञान जो है, यानी आपको पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो गया है, यानी कृष्ण कॉन्शियसनेस आ गया है, तो इसको बांटने का प्रयास करना चाहिए। ये सबसे अच्छा कल्याणकारी कार्य है। जैसा कि भागवत में ही प्रसंग में आता है दधीचि मुनि का। दधीचि मुनि के बाद जब मांगने जाते हैं कि हमकी अपनी हड्डियां दे दो, वज्र का निर्माण करना है, भगवान का आदेश है, इंद्र जाते हैं मांगने के लिए, तो दधी, दधी, दधीचि मुनि दे देते हैं। लेकिन इंद्र थोड़ा संकोच भी करते रहते हैं कि उसके पहले की घटना ऐसी थी कि जब इंद्र मांगने जाते हैं उसके पहले दधीचि मुनि से के पास अश्विनी कुमार आए रहते हैं ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करने के लिए। तो अश्विनी कुमार आते हैं क्योंकि अश्विनी कुमार को इतना ज़्यादा वेट, नहीं, वेटेज नहीं दिया जा रहा था कि उनको ज्ञान मिले। तो दधीचि मुनि से इंद्र ने कहा कि आप इनको ज्ञान दोगे तो आपका सिर काट दूंगा मैं। तो डरा दिया। दधीचि मुनि ने कहा कि अगर मैं इनको ज्ञान दूंगा तो मैं मर जाऊंगा। तो अश्विनी कुमार ने कहा कि डरने की जरूरत नहीं है, हम सेलेस्टियल डॉक्टर हैं, हम दोनों भाई में एक्सपर्ट, हमारे हाथों में इतनी शक्ति है कि आपको दोबारा सिर काटने में दोबारा सिर लगा देंगे। तो उन्होंने कहा कि आप पहले से दधीचि मुनि के शरीर को काट कर आराम से कोई सेलेस्टियल फ्रिज में रख दिया होगा अच्छे से, ताकि सुरक्षित रहे, और उस पर सिर लगा दिया किसका, अश्व का, घोड़े का। और उसके बाद बोला ज्ञान दे दो। ज्ञान दे दिए, इसकी खबर पहुंच गई इंद्र के पास। इंद्र आया और सिर काट के ले गया, कौन सा, अश्व वाला, घोड़े वाला लेके ले गए। फिर अश्विनी कुमार ने फिर से ओरिजिनल पुराना वाला शेर जो रखे थे फ्रिज में रखे तो लगा दिया। तो इसलिए उसको अश्वशिरा ज्ञान भी कहते हैं, ब्रह्म ज्ञान। लेकिन देखिए, आपको एक धमकी दी जाए कि आपको गले काट दिया जाएगा, आप ये ज्ञान मत देना किसी को, तो आप कभी नहीं देंगे ज्ञान किसी को, क्योंकि मृत्यु हो जाएगी मेरी। लेकिन दधीचि मुनि एक शिक्षा दे रहे हैं कि किस प्रकार ज्ञान देने के लिए दया, इतनी बड़ी दया है कि ज्ञान देना जरूरी है, ब्रह्म ज्ञान, भले मेरे साथ कुछ हो जाए, है ना। और जब संसार के कल्याण के लिए भी बारी आई तो उन्होंने अपने शरीर की हड्डियां देने के लिए भी राजी हो गए, है ना। ये इनकी महानता है। श्री श्री राधा पार्षद भगवान की, श्री श्री ललिता विशाखा की, श्री श्री सीता राम लक्ष्मण हनुमान की, श्री श्री गौर निताय की, श्रील प्रभुपाद की। तो इस प्रकार से हमें भी यह चिंतन करना चाहिए हमेशा कि ये जो हम लोग कृष्णा कॉन्शियस जितने भी डिग्री में हम ले रहे हैं वो हम दे सकते हैं। और अगर हम ज़्यादा ज्ञान नहीं है हमारे पास, हमने इतने ज्ञान को अर्जन नहीं किया है, रियलाइज नहीं किया है, लेकिन भगवत गीता एज it is हम दे सकते हैं, वो पढ़ के व्यक्ति उसका रियलाइजेशन उसको हो जाएगा। तो अब ज्ञान तो बांटा जा सकता है। ज्ञान बांटने का तरीका है कि जो आपको ज्ञान मिला उतना ज्ञान दें। दूसरा है ऐसी पुस्तक को दे दें जो आपके पास, आप उस ज्ञान को भले ना पढ़े हो, पूरी तरह समझते नहीं हो, पूरे पूर्ण ज्ञान ना हो, लेकिन पूर्ण ज्ञान चूंकि भगवत गीता में है या किसी ग्रंथ में है, उसको एज it is they दिया जाए तो उस व्यक्ति का भी लाभ हो जाता है। कई बार देखा गया है कि हमें इतना पूर्ण ज्ञान नहीं होता भगवत गीता का, हम भगवत गीता का बुक दूसरे को दे देते हैं, वो पढ़ता है, वो बहुत रुचि उत्पन्न हो जाती है, पढ़ते पढ़ते हो सकता है हमसे भी एडवांस हो जाए, ऐसा देखा गया है। तो इसलिए ये ग्रंथों का वितरण बहुत ज़रूरी है। और बताते हैं कोई व्यक्ति ग्रंथों को पढ़ता है तो जब ग्रंथों को पढ़ने का प्रयास करता है तो भगवान सोचते हैं कि ये व्यक्ति मुझे समझने का प्रयास कर रहा है, एक जीवात्मा अपना एफर्ट लगा रहा है, अपना एंडेवर लगा रहा है कि मुझे, मुझे समझे कृष्ण कौन है, ग्रंथों को पढ़कर समझना चाहता है, लेट मी हेल्प हिम। वो क्या करते हैं, भगवान बुद्धि देते हैं, ददामि बुद्धि योगम, और साथ साथ में अपने आप को रिवील भी करते हैं। तो एक ग्रंथ ऐसा माध्यम है जिस किसी को व्यक्ति को देंगे तो हो सकता है कि वो कृष्ण के नज़दीक आ जाए। तो इसमें एक चांस लेना पड़ेगा। कई बार हम सोचते हैं कि हम ग्रंथों को बांटते हैं, कई लोग पूछते हैं आप लोगों को क्या फ़ायदा होगा, आप लोग कमीशन मिलता है क्या? तो आप लोग बताइए, हाँ कमीशन मिलता है हमें, बहुत बड़ा कमीशन मिलता है। जैसे भक्ति विनोद ठाकुर करते हैं, दस्तूरी, दस्तूरी लाइब अमी पूर्ण हवे काम। दस्तूरी का मतलब कमीशन होता है। कमीशन क्या मिलता है? जैसे आप प्रॉपर्टी का, प्रॉपर्टी में देखें, एक बिल्डिंग आप बिकवाते हैं एज अ ब्रोकर, तो आपको एक परसेंट मिलता है। एक करोड़ की बिल्डिंग है तो एक लाख रुपए मिलेंगे आपको कमीशन।
ठीक है, कभी कभी दो लाख भी मिलता है, दो परसेंट मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर किसी को कृष्ण भक्ति प्रदान करेंगे तो उस व्यक्ति को हो सकता है कि जितना पढ़े उतना ही लाभ होगा, परसेंटेज उसको एक बुक देंगे तो, लेकिन आपको टू हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। सोच कर टू हंड्रेड परसेंट कि आपको उसके दोगुना लाभ होता है। तो इसलिए ऐसे काम को रुचि कर आदमी रुचि से करता है कि इसमें लाभ ज़्यादा हो। What is for me, हर सोच पूछते हैं ना हर चीज़ मैं ये कार्य में मुझे लाभ क्या हो रहा है, मुझे लाभ क्या हो रहा है, तो ये लाभ बताइए लोगों को। और स्वयं भगवान भगवद गीता में बोल रहे हैं कि जो दूसरों को ज्ञान मुझे देता है वो मेरा प्रिय है, और ऐसा प्रिय है कि कभी और कभी कोई प्रिय हो ही नहीं सकता, है ना। तो ये भगवद गीता अड़सठ और उनहत्तर श्लोकों में ये वर्णन किया गया है कि किस प्रकार वो मेरे प्रिय है। तो लोग बोल सकते हैं हमें क्या फायदा होगा, लाभ पढ़ने से क्या होगा। तो भगवान भगवद गीता में बोलते हैं जो व्यक्ति इस संवाद का अध्ययन करता है वो व्यक्ति अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है, बुद्धि से ही पूजा करने लगेगा जो पढ़ता है। लेकिन आप जब ग्रंथों का वितरण करने जाते हैं तो कई लोग ऐसे मिलेंगे जो बोलते हैं हम अनपढ़ हैं, हमें पढ़ना लिखना नहीं आता। उसके लिए भी भगवद गीता में भगवान बोलते हैं उसके अगले श्लोक में सेवेंटी वन में बोलते हैं जो व्यक्ति द्वेष रहित होकर ध्यानपूर्वक इसके सुनता है वो समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और वहां निवास करता है जहाँ पुण्यात्माएं निवास करती हैं। ये भी फायदा सुनने का। फिर बोल सकते हैं कोई ऐसा एग्जाम्पल है इसको पढ़ने सुनने से लाभ हुआ हो तो कोई एग्जाम्पल दो। जैसा कि जब हम छोटे थे तो हमने, आपने भी देखा होगा टीवी में एडवर्टाइजमेंट आते थे, एशियन स्काई का आता था, उसमें दिखाते थे कि एक जो चार पाँच घंटे तक चलता था कि उसके प्रोडक्ट खरीदने से क्या लाभ हुआ। लोग आते थे बताते थे मेरी तो जिंदगी बदल गई है, बेल्ट जब से पहना हूँ मेरे पेट की चर्बी चली गई है, ऐसा लोग आके बताते हैं। तो हमेशा हमें क्या चाहिए, जो आप प्रोडक्ट दे रहे हो ऐसा कोई एग्जाम्पल भी चाहिए जिसको हम लोग लेकर लाभ हुआ। एडवर्टाइजमेंट टीवी में बहुत आता है, मूवीज में आता रहता है कि ये तेल लगाए, ये साबुन लगाए, ये शैम्पू लगाए तो ये फ़ायदा हो गया वगैरह वगैरह। तो ऐसे ही हम भी सोचते हैं कि कोई एग्जाम्पल होना चाहिए। तो कृष्ण ने कहा, कृष्ण को लगा कि ये लोग पूछेंगे, तो कृष्ण सेवेंटी, सेवेंटी टू में श्लोक में बोलते हैं कि अर्जुन, क्या तुम इस ज्ञान को सुनने के बाद तुम्हारे जीवन में कोई अंतर आया, परिवर्तन हुआ? जरा खड़े होके बताओ इन सबको। तो अर्जुन कहते हैं नष्ट मोहा स्मृति लब्धा तत्प्रसादात मया अच्युता। हे कृष्ण, हे अच्युत, मेरा जो है मोह दूर हो गया है, नष्ट हो गया है। अब मैं अपनी पूर्ण स्थिति में हूँ, वास्तविक स्थिति में हूँ। अब मुझे पता है कि मुझे क्या करना चाहिए, मेरा मोह दूर हो गया है। अब आप जो बोले करिष्ये वचनम तव, आप जो बोले कि मैं करूंगा।
तो कहने का मतलब भगवद गीता बांटने वाले को फायदा, जो लेता हो पढ़ने वाले को फायदा, और एग्जाम्पल भी हमारे पास है। तो 68, 69, 70, 71, 72, 73 ये श्लोकों को प्रचार के दौरान आप बता सकते हो लोगों को कि क्या लाभ होता है। और यहाँ भी इसका वर्णन किया जा रहा है कि ये मन, पहले हम ज्ञान प्राप्त करें, है ना, हम इसका अध्ययन भी करें। प्रभुपाद जी कहते हैं कि अगर आप भगवत गीता को नहीं पढ़ रहे हो, खुद ही ज्ञान प्राप्त नहीं है, तो दूसरे को ज्ञान देना बहुत मुश्किल हो जाएगा, समझाना मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा बहुत तो ज्ञान होना चाहिए। पर कभी-कभी ये भी देखा गया है कि ऐसा भी होता है कि पूरा ज्ञान नहीं होता या शास्त्रों को पूरा पढ़ा ही नहीं है, भगवत गीता पढ़ा नहीं है, फिर भी ग्रंथों का वितरण करते हैं। जैसे कि श्रील प्रभुपाद जी की शिष्या थी लवंग लतिका माता जी। माता जी पहली बार वो ISKCON में ज्वाइन की थी, अपना सामान रखा था। सामान रखते ही साथ लोगों ने कहा हम जा रहे हैं ग्रंथों के वितरण के लिए, चलो साथ में। तो बोलते ये क्या होता है? बोले सब बहस बहस करने की जरूरत नहीं, पूछने की जरूरत नहीं, साथ में चलो बस में बैठो। बस में बैठ गए, उसको बुक थमा दी, बोले बांटो। तो वो बांटने का प्रयास करते रही, तो बांटने का प्रयास करते रही, करते रही, करते ही बहुत देर तक नहीं हुआ। पर बहुत देर के बाद उससे दो लोगों ने ग्रंथ ले लिया। और ग्रंथ को बांटने के बाद दौड़ते हुए आकर अपने ग्रुप के लीडर से कहती हैं कि मुझे पता नहीं अजीब सी खुशी हो रही है, मुझे अजीब से लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। तो बोले यही बुक डिस्ट्रीब्यूशन है, ग्रंथों को लो, ग्रंथों को बांटो, आनंद उठाओ। तो ये भी एक अनुभव होता है कि आप हो सकता है कि पहले दिन आया हो संस्था में, तब भी ग्रंथों का वितरण कर सकते हो। ऐसा नहीं कि कई साल से ग्रंथों का वितरण कर रहे हो तो एक्सपर्ट हो तभी करोगे, नहीं, हर एक व्यक्ति कर सकता है, स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है, इसमें बच्चे भी कर सकते हैं। आपने देखा होगा गुड़गांव रथ यात्रा में हम गए, वहां देखे छोटे छोटे बच्चे वो कर रहे थे, अंकल जी प्लीज ले लीजिए, अंकल जी प्लीज ले लीजिए, अंकल जी प्लीज ले लीजिए। देखिए प्रभुपाद जी ने संदेश दिया है, इतनी तोतली जुबान में जब बोलते हैं कई लोग ले लेते हैं। वहां मैं देखा गुड़गांव में बच्चे एक एक छोटे छोटे बच्चे, 5 साल 6 साल के बच्चे सौ सौ भगवत गीता कर रहे हैं। सोच कर देखिए। तो बस आपका हृदय होना चाहिए कि ग्रंथों का वितरण करना है, इच्छा होनी चाहिए, प्रबल इच्छा, तो भगवान इलाज आपको सपोर्ट करते हैं पूरी तरह। और जब आपको ज्ञान हो जाएगा कि महत्वपूर्ण चीज है, तब आप क्या करते हैं, उसको बांटना चाहते हैं। जब भी कोई इंपॉर्टेंट चीज, मजेदार चीज, अच्छी चीज मिलती है, इसको बांटते हैं। जैसे कि आपको मान लीजिए कैंसर है और कैंसर के पेशेंट्स को इलाज नहीं हो पा रहा, लेकिन अचानक से पता चले एक डॉक्टर मिला है और बहुत अच्छा डॉक्टर है, लगभग एक महीने में ठीक कर दिया, कुछ प्रतिशत भी परिवर्तन आएगा, तो आप तुरंत अपने उन मित्रों को फोन करेंगे जिनको कैंसर हो चुका है, जिनको पता है उनके जीवन में कष्ट है, है ना। तो यही कारण होता है, जैसे ही ये लाभ हमको हो रहा है, जो हमारे जीवन में परिवर्तन आया है कृष्ण भावनामृत में आकर, अगर इसको हम लोग महसूस भी कर रहे हैं तो अपने आप ये देने की इच्छा बढ़ जाती है।
इसलिए यहाँ पर बता रहे हैं कि जो जीव कृष्ण का, जीव का विकास कृष्ण भक्ति में होता है, हो रहा है या प्रोसेस में भी है, वो अन्यों पर दयालु हो जाता है अपने आप कि दूसरों को देना चाहिए। और क्या दयालु का मतलब श्रील प्रभुपाद जी बता रहे हैं, ज्ञान देना उसका दया है, है ना। तो इसलिए अगर हमें कुछ भी लाभ हो रहा है, ऐसा महसूस होता है, तो तुरंत ज्ञान देने के लिए हमें लालायित होना चाहिए। हाँ, या ऐसा मान लीजिए कोई बोलता है जी प्रभु जी हम तो अभी भी आए हैं और ठीक नहीं हुए हैं, बीमार हैं अभी भी, अभी भी हम लोग भव रोग से ग्रस्त हैं, कोई अंतर नहीं आया हमारे अंदर। कोई बात नहीं, आपको इतना तो पता है कि इस संस्था में कई लोग हैं जो इसमें से ठीक भी, ठीक भी हो गए हैं, पूरी तरह स्वस्थ हो चुके हैं। उनके, उनको देखकर तो लोगों को बुला सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए किसी हॉस्पिटल में जाते हैं, डॉक्टर देखते हैं इलाज कर रहे हैं, बाहर एक मरीज आता है, बोलते हैं आपको क्या हुआ था? जी हमें कैंसर हुआ था, अभी कैसा है? जी हमें काफ़ी ठीक हो गया है। तो आप तुरंत मित्रों को भी फ़ोन कर सकते हैं कि बहुत अच्छा डॉक्टर मिला, मैंने फीडबैक लिया, सब ठीक हो रहे हैं, आप भी आइए यहाँ पर। आप ठीक नहीं हुए हैं लेकिन आप फिर भी दूसरे को बुलाने के लिए उतारू हो सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि आपको पता चला वहाँ कई लोगों को लाभ हो रहा है, ऐसा हॉस्पिटल है। तो इसलिए दूसरों को लाभ पहुँचाने के लिए ऐसा कार्य करना चाहिए। और यदि कोई अनुभव भी कर लेता है, दूसरा पक्ष ये है कि कोई अनुभव कर लिया तो अनु-, दूसरे को अनुभव नहीं कराता, उसका ज्ञान क्या अनुभव अधूरा है। प्रभुपाद जी यहाँ बोल रहे हैं परपोर्ट में कि ये साक्षात्कार कर लिया लेकिन दूसरों को साक्षात्कार कर कराने में हेल्प नहीं करता है, तो देखा जाए तो वो क्या है, उसका ज्ञान अधूरा है, उसका अनुभव अधूरा है। इसलिए ये देखा जाए तो ये संस्था ना बांटने वाली की संस्था है। प्रेम का मतलब ही होता है, जैसे कि एक बार एक भक्त ने कहा कि प्रभु जी मुझसे कोई प्रेम नहीं करता है, तो हमने पूछा आपने कितने लोग से प्रेम किया है, है ना। याद रखिए आप सबसे प्रेम करेंगे तो कभी शिकायत नहीं करेंगे कि मुझसे कोई प्रेम नहीं करता है। इतना प्रेम मिलेगा कोई उसकी सीमा नहीं है। शिकायत वही करता है कि मुझे प्रेम नहीं मिलता जिसने कभी किसी को प्रेम दिया ही नहीं। और प्रेम का मतलब यही है देना। प्रेम का मतलब लेना नहीं, मांगना नहीं होता है। प्रेम का मतलब देना होता है। गिविंग is love, देना ही लव, प्रेम है। और क्या देना है? सबसे सर्वोत्तम चीज देना है, वो क्या है? दिव्य ज्ञान। ये Srimad Bhagavad गीता, ये ब्रह्म ज्ञान दूसरों को देना है। जैसे ही आप देने लगते हैं आपको अपने आप आनंद आने लगता है। इसलिए जितने कितने लोग अपने से डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं अभी, आप लोग का अनुभव होगा जब भी आप ग्रंथ बांटते हैं आपको आनंद आता है। ये कोई बेचने वाला आनंद नहीं है कि आपने बेच दिया ग्रंथ को इसलिए आनंद आ रहा है। आपने ग्रंथ दूसरों को दिया, ये ज्ञान दिया है, कृष्ण का प्रेम की तरफ बढ़ाया है, कृष्ण प्रेम एक प्रकार से दे दिया इनडायरेक्टली। श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं ग्रंथ में मैंने अपने परपोर्ट्स लिखे हैं, भक्ति वेदांत परपोर्ट्स हैं, ये क्या है? मेरी भावनाएँ हैं, हृदय की भावनाएँ हैं। अब सोचिए श्रील प्रभुपाद जी की भावनाओं को किसी को दे रहे हो तो श्रील प्रभुपाद जी कितने खुश होंगे, है ना? तो इसलिए ये संस्था तो देने वाली, जैसे कि अब फूड फॉर लाइफ हमारा है, है ना, बुक डिस्ट्रीब्यूशन हम कर ही रहे हैं, और संडे लव फीस्ट होता है, तो हम सब देने का कार्य कर रहे हैं। यहाँ पर लेते कम है, देते ज़्यादा है। कभी कभी कुछ देने के लिए लेना पड़ता है, लेकिन देने का काम ज़्यादा हो रहा है। इसलिए अगर हम लोग देने का काम नहीं कर रहे हैं तो वास्तविक रूप में इसका लाभ उठा नहीं पा रहे हैं जो संस्था में होने लाभ उठाना चाहिए हमें। तो इसलिए प्रभुपाद जी बोल रहे हैं कि हमें ज्ञान दूसरे को देना चाहिए। और वहाँ भी वर्णन किया गया, अंतिम में श्लोकों में श्लोक भी वर्णन किया गया है Srimad Bhagavatam से। उसमें क्या है कि जो मंदिर में पूजा करता है पर जनसमूह के हितों को नहीं देखता, वह कनिष्ठ भक्त है। अन्यों के प्रति उसकी दया नहीं है, सिर्फ अर्चय विग्रह में उसका रुचि है, अर्चय विग्रह के प्रति उसकी आसक्ति है बस, लेकिन अन्यों को भगवान के समीप लाने की इच्छा नहीं है, वो कनिष्ठ है। तो हम बोल सकते हैं कि प्रभु जी हम तो कनिष्ठ ही हैं, हम तो उत्तम नहीं हैं, हम मध्यम अधिकारी नहीं हैं, हम तो बहुत कनिष्ठ हैं, हम कैसे प्रचार करेंगे? तो कनिष्ठ तो प्रचार नहीं करता है। लेकिन क्या कनिष्ठ व्यक्ति उत्तम व्यक्ति की आज्ञा का पालन नहीं कर सकता? वो तो कर ही सकता है। श्रील प्रभुपाद जी हमारे उत्तम अधिकारी हैं, श्रील प्रभुपाद जी शुद्ध भक्त हैं, वो कह रहे हैं ग्रंथों का वितरण करो, और जब ग्रंथों का वितरण करते हैं तो हम शुद्ध भक्त नहीं हैं फिर भी शुद्ध भक्ति कर रहे हैं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, एक शुद्ध भक्त की आज्ञा का पालन कर रहे हैं। और एक शुद्ध भक्त गुरु की आज्ञा का पालन करना भक्ति के एक अंग है, है ना। तो इसलिए ये कार्य हमें करना चाहिए, भले हम कनिष्ठ अवस्था में, किसी भी अवस्था में। और ऐसा भी माना गया है, जब हम लोग का जो अनुभव होता है वो अनुभव के अनुसार संसार दिखने लगता है। जैसा कि रामायण में एक घटना आती है, जब विभीषण जो थे वो जब रामचंद्र जी के पास आ गए तो रामचंद्र जी पूछते हैं चंद्रमा की ओर देखकर, चंद्रमा क्या कैसा दिखता है? तो जितने लोग वहां बैठे थे सबकी जो भावनाएं थी वही देखने लगे, है ना। तो सबसे पहले जो है देखते हैं, विभीषण जी देखते हैं, बोलते हैं ऐसा लगता है कि इस चंद्रमा को राहु ने बहुत मारा है, इसमें दाग लग गया है। ऐसा क्यों कहता है? क्योंकि विभीषण जी को अभी भी निकाला गया है अपने भाई के द्वारा, है ना। और दाग क्या लगा है? घर का वेदी लंका ढाए। ये दाग है ना, हम लोग बोलते हैं अक्सर कभी कुछ होता है घर का वेदी लंका ढाए, ये दाग लग गया। तो हमारा जो अनुभव होता है, हमारी जो आप बीती होती है, हम जो अनुभव करते हैं वही लोगों से शेयर करते हैं, उसी की भावना से सब कुछ देखते हैं। और वहां पर सुग्रीव जी थे, सुग्रीव जी को कहते हैं कि आप बताओ आपको चंद्रमा कैसे दिखता है? बोलते मुझे चंद्रमा में तो भूमि दिखती है, राज्य दिखता है। क्योंकि अभी भी वो हमेशा घूमते रहे, बाली ने उनको भगा दिया था, उनको जमीन नहीं मिलती, इधर उधर भटकते रहे पूरे विश्व में, और अभी भी अधिपति बने हैं, पृथ्वीपति बने हैं, राजा बने हैं, इसलिए उनके मन में ये भावना है।
तो सबसे पूछने लगते हैं, लक्ष्मण जी से पूछते हैं, बोलते लक्ष्मण बोलते मैं चंद्रमा को नहीं देखूँगा। तो चंद्रमा को क्यों नहीं देखोगे? बोले जब से श्री रामचंद्र जी ने एक बार तुलना की थी, सीता जी के मुख की तुलना की थी चंद्रमा से, उस दिन से मैंने चंद्रमा को देखना छोड़ दिया है। क्यों? क्योंकि मैं चंद्रमा को देखूँगा तो सीता जी के मुख को देखना है, मैं तो चरणों का दास हूं, मैं चरणों को देखता हूं, है ना। तो ऐसी जैसी हमारी अनुभव होगा, भावनाएँ होती वही हम प्रकट करते हैं, वैसी चीजें दिखने लगती है, है ना। जैसे जो कृष्णा कृष्णा कॉन्शियस होगा तो हर वस्तु में कृष्णा कॉन्शियस देखता है, है ना। प्रेमांजन चरित भक्त विलोचनेना संत सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति। आँखों में क्या लगा? प्रेमांजन लगा है, तो प्रेम ही दिखता चारों तरफ, दिखते सारे कृष्ण से संबंधित लोग हैं। मैं क्या कर रहा हूं, कृष्ण के लोग हैं, सब भूल तो गए हैं बस। थोड़ा सा हो सकता है ठीक से बात नहीं करते हैं, ठीक से व्यवहार नहीं करते हैं, भौतिक संसार में डूबे हैं, लेकिन कृष्ण के लोग हैं, उसको ऐसा लगता है। और जो कामंजन लगाए बोलते हैं ये लोग मेरे नहीं है, तो मेरे नहीं है, तो मेरे नहीं है, मेरे घर वाले, मेरे आसपास जो लोग वो लोग मेरे हैं। हम मैं सोचता है, क्योंकि कामांजन लगा हुआ है। अंजन मतलब काजल, प्रेम का जब काजल लगेगा तो संसार में प्रेम ही प्रेम दिखेगा, और जब काम का काजल लगेगा तो काम ही दिखेगा, भोगने की इच्छा होगी, तेरा मेरा चलेगा, है ना। तो ये भावना होनी चाहिए। हनुमान से पूछते हैं, हनुमान आपको क्या दिखता है? बोलते हनुमान कहते हैं मुझे मैं उसमें तो चंद्रमा में भी राम का हृदय दिखता है, राम वहां पर विराजमान है, क्योंकि हनुमान के हृदय में राम विराजमान है, तो सब जगह वही दिखता है। तो ऐसे ही जब भी अगर हम कृष्ण भावना भावित हैं, ये क्लेम कर रहे हैं, लोगों को बाहर बोलते हैं कि आप कब भक्त बने, हम तो दस साल हो गए भक्त बने। एक संन्यासी से पूछे ISKCON के अंदर ही, आप भक्त कब बने महाराज? बोलते हैं मैं आज भी भक्त बनने का प्रयास कर रहा हूं, भक्त तो मैं बना नहीं हूं, है ना। लेकिन हम क्लेम कर लेते हैं इसलिए कि हम भक्त बन गए। जब भक्त बन गए तो भक्त जैसा एक्ट भी करना पड़ेगा। हम सोचते हैं कृष्ण भावना भावित हैं तो कृष्ण भावना दूसरों को देने का प्रयास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए क्योंकि हमारा हृदय जैसा होता है वैसी ही हम भावना करते हैं, इसलिए हमारे हृदय में कृष्ण भावना होता है तो बांटना पड़ेगा। जैसे एक, एक, एक मित्र है, वो विवाह करने के बाद अपने ससुराल जा, जाता रहता है। ससुराल जाता रहता तो रास्ते में उसका मित्र बोल रहा था कहाँ जा रहे हो? बोले मैं ससुराल जा रहा हूँ, तुम भी चलो। बोलते लेकिन मेरे पास तो इतने अच्छे कपड़े पहना नहीं, मैं ऐसे घूमते हुए आया था। कोई बात नहीं, मेरे कपड़े पहन लो। उनके कपड़े पहनता हुआ चले जाता ससुराल। ससुराल दोनों जाते हैं, बोलते हैं आ, अच्छा हुआ दामाद जी अब आ गए, बहुत बड़ी, ये कौन है आपके साथ? बोलिए मेरा बहुत अच्छा मित्र है, मेरे कहने पर आ गया और रास्ते में आ रहा था तो मेरे साथ आ गया और मैंने इसको कपड़े दिए, कपड़े मेरे हैं। तो दोस्त को बुरा लगता है, ये क्या बोल रही है, कपड़े मेरे हैं, मतलब मैं बेइज्जती करा दिया, कपड़े मेरे बोलने की क्या जरूरत थी, इतना काफी था मेरे दोस्त बोलना। तो बोलता है ये देखो ये गलत बात है, तुम ऐसे अपने ससुराल में बेइज्जती करा रहे हो और कपड़े मेरे मत बोला करो। बोलते ठीक है ठीक है। थोड़ी देर बाद एक और मेहमान आते हैं, बोलते ये कौन है भाई साहब? बोले ये भाई साहब तो मेरे मित्र हैं, बहुत अच्छे मित्र हैं, पर कपड़े थोड़ा बोल के रुक जाते, बोले कपड़े क्या बोल रहे थे? नहीं नहीं नहीं, ऐसे ही कुछ बोल रहा था, कपड़े तो ये अपने ही पहने हैं। तो बोलते हैं ऐसे कोई इंट्रोड्यूस तो नहीं कराता है कि व्यक्ति है और कपड़े अपने पहने, अपने ही कपड़े पहनता है व्यक्ति, ये क्या इंट्रोडक्शन दे रहे हो? फिर आधे घंटे वो गुस्सा हो जाता है, तुम देखो बार बार कपड़े के बारे में बोल रहे हो, लाना ही नहीं था मुझे। फिर एक व्यक्ति आता है, बोलता है ये कौन है? बोले ये व्यक्ति मेरे मित्र हैं और कपड़े के बारे में मत पूछना तुम, कपड़े के बारे में मैं कुछ नहीं बता सकता। लेकिन क्योंकि ध्यान वही है इसलिए ऐसा होता है। अगर कोई व्यक्ति कृष्णा कॉन्शियस है तो कृष्ण के बारे में बातें करेगा, कृष्ण को देना चाहेगा, कृष्णा भावना भावित है तो। जैसे प्रभुपाद जी कहते हैं, बंगाली में एक कथा है, कहावत है, कहा जाता है पागल की न बोले चागल की न खाए। पागल क्या नहीं बोलता, बड़बड़ाता रहता है, क्योंकि वो हॉन्टेड है। ऐसी भौतिक संसारवादी जो हैं, मायावादी जो हैं, उन लोग माया के द्वारा वशीभूत होते हैं तो वही सब बात करते हैं। लेकिन जो कृष्ण भावना भावित रहता है, हमेशा 24 घंटा कैसे कृष्ण से जोड़ना लोगों को, कैसे जुड़ जाए, मैं हर वस्तु को जोड़ दूं, ये सोचता रहता है। तो जो व्यक्ति, यहाँ प्रभुपाद जी वही बता रहे हैं कि जो व्यक्ति ब्रह्म ज्ञान प्राप्त कर लिया है, ये अकुंठ ज्ञान प्राप्त कर लिया है, वो दूसरों को देने के लिए हमेशा लालयित रहता है। हाँ, क्योंकि भौतिक संसारवादी एक फिलोसफी पर पूरी तरह टिके हुए हैं, जो चार्वाक मुनि ने बताया था, आपने पहले भी, पहले भी सुना होगा। यावत् जीवित सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमन कुतः। तो बोलते हैं कि जब तक जियो सुख से जियो। तो बोले हमारे पास पैसा नहीं है, खाएँगे क्या, सुख कैसे कैसे जिएँगे? ऋण लो, उधारी लो, लोन लो, घृतम पिबेत, घी पियो, उधारी लेके घी पियो। बोले तो फिर चुकाना नहीं पड़ेगा। चुकाना क्या, भस्मीभूतस्य देहस्य, ये शरीर जब नष्ट हो जाएगा तो सब कुछ नष्ट हो जाता है। तो उधारी के अगले जन्म में किसी को उधार नहीं चुकाना है। क्या फिलोसफी है, है ना। पुनरागमन कुतः, दोबारा नहीं आना पड़ेगा। तो इस चक्कर में लोग क्या करें, लोग बोलते हैं ना कल किसने देखा है, आज एंजॉय करो। और कल के लिए हम बैंक में पैसा डालते हैं, एफडी करते हैं, स्कूल भेजते हैं कल बच्चों को, जीवन बीमा कराते हैं अपना, कल के लिए तो कराते हैं, सोते भी कल के लिए, नौकरी भी कल के लिए करते हैं, है ना, मेडिक मेडिक्लेम भी करते हैं, वो किसके लिए करते हैं, कल के लिए करते हैं। और क्या बोलते हैं, आज एंजॉय करो। वास्तव रूप में देखा जाए तो भक्त एंजॉय करते हैं, प्रसाद खाते हैं, डांस करते हैं, बोलते हैं कल तो हमारा अपने आप अच्छा हो जाएगा कि वर्तमान अपने अपने आप अच्छा कर लिया है, है ना। तो इसलिए अच्छा ये बोलते क्यों है ये कि ये फिलोसफी जो आया है, जो चार्वाक संहिता चार, चार्वाक मुनि ने लिखा है, फिलोसफी हमारे अंदर पहले से ही है। देखिए जिसके अंदर भोग करने की भावना ज्यादा हो, ईमानदार नहीं हो, उसको बेईमानी वाली बात बताएँगे तो ज्यादा पसंद आता है। जैसे कि अभी अमेरिका में एक सिस्टम निकला है, योगा एंड वाइन। योगा करो और वाइन पियो। कैसे करते हैं वो, योगा सेंटर में जाएँगे, सबको बैठना, ध्यान लगाना है, जैसी ध्यान भटकेगा एक सिप लगाना है, योग हो गया।
तो लोग वहां पर वो जा रहे हैं जिनको शराब पीने अच्छा जरूरी है, वो सोचते शराब छोड़ नहीं सकते, योगा भी करना है, वो दोनों चीज करना चाहते हैं। तो ऐसे ही लोगों को चाणक्य ने बताया कि खाओ पियो एंजॉय करो, उधारी लो एंजॉय करो, मर जाने के बाद किसको उधारी चुकाना है। तो उन्होंने क्यों बताया, कैसे बताया, इसको समझिए कैसे, जो आज साइंस, साइंस इस पर डूबा हुआ है। क्या बोलते हैं, जड़भूत विकारेषु चैतन्यम यत् यत्तु दृश्यते तांबुल पुंग चूर्णानाम योगात राग इवोवितम। क्या बोल रहे हैं कि जिस प्रकार कि पान के पत्ते में सुपारी और कत्था मिलाने के बाद लाल रंग उत्पन्न होता है, ठीक उसी प्रकार पदार्थ को मिलाने से जीवन उत्पत्ति होती है, और जीवन जब पदार्थ में मिल जाएगा तो पूरी तरह नष्ट हो जाएगा। यही बोल रहे हैं जीवन, क्या बोलते हैं वैज्ञानिक, क्या बोलते हैं, यही बोलते हैं कि कोई एक केमिकल गायब है जी। प्रभुपाद जी बोलते हैं केमिकल डाल दो जो गायब है, तो बोलते हैं वो केमिकल मिल नहीं रहा है, बहुत ट्राई कर रहे हैं, कई हजारों सालों से ट्राई कर रहे हैं पर मिल नहीं रहा है। तो ये भौतिकवादी जो हैं पूरी तरह इस फिलॉसफी में डूबे हुए हैं कि भोग करो आनंद करो। तो हम जब जाते हैं तो वो परेशान थोड़ा दिखते हैं। आप उनको बोलोगे कष्ट में है तो कई लोग कई बार मानते नहीं है, है ना। वास्तव में हमारे वो कस्टमर हैं जो कष्ट करके मर रहे हैं, खूब कष्ट में है वो मर रहे हैं, वो पहले ही से ही मर रहे हैं, उन पर दया नहीं दिखाओगे तो क्या होगा। कई बार क्रोधित होते हैं, आप बुक डिस्ट्रीब्यूशन में जाओगे, आप बोलोगे ना ग्रंथ दीजिए, क्या तुम लोग धंधा बना रखा है, ऐसा बोलते हैं। तो आप क्रोधित मत होइए, याद कीजिए वो कस्टमर है, कष्ट कर, कर रहा है, उसके जीवन में मर रहा है, जो इतने कष्ट में मर रहा है उस व्यक्ति पर दया आनी चाहिए। आप मुस्कुराइए और हरे कृष्णा बोलिए, अच्छे से बर्ताव कीजिए। याद रखिए, बुक्स लेकर जाए, बुक्स ना लेकर जाए, दोनों अवस्था में इंप्रेशन अच्छा लेकर जाना चाहिए। उसको ये फील होना चाहिए कि ISKCON वाले अच्छे हैं, इस कृष्ण वाले कृष्ण के भक्त अच्छे हैं। क्रोधित मत होइए, क्योंकि अल्टीमेटली हो सकता है कि आज आपने वो प्रीच किया है, उसका इंप्रेशन पड़ा, कोई दो तीन लोग ऐसे प्रचार करेंगे, हो सकता है पांच छह व्यक्ति से वो ग्रंथ ले ले कि लोग मुस्कुराते मुस्कुराते सारे कार्य कर रहे हैं, क्यों ना उसको ले ले जाए, मैं भी मुस्कुराने लगूं, है ना। तो इसलिए ऐसी फिलॉसफी पर चलने वाले लोगों से हमें हाँ, बचना है और उनको बचाना भी है साथ में। आपकी सूचना के लिए मैंने ग्रंथ में पढ़ा, भक्ति सिद्धांत वैभव, उसमें पढ़ा था मैंने कि ये ग्रंथ छपना शुरू कैसे हुआ। ये रोचक घटना है। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जब अब सौ करोड़ नाम लेने का व्रत लिया और सौ करोड़ नाम जब पूर्ण होने लगे तो पूर्णावस्था में उन्होंने क्या किया कि सोचा कि मैं इसके अगला स्टेप क्या करूंगा, प्लानिंग किया उन्होंने। तो उनको लगा कि भक्ति विनोद ठाकुर और पूर्ववर्ती आचार्यों के जो ग्रंथ हैं वो अभी तक छपे नहीं हैं, ताम्रपत्र के रूप में पड़े हुए हैं, तो इनको क्यों ना मैं छापने की व्यवस्था करूं। तो वो क्या कि जैसे ही वो सोचे कि मायापुर में गांव इलाका है, वहां पर प्रेस डालूंगा तो दो समस्याएं आएंगी, गवर्नमेंट उसमें या सरकारी चीजें उनको डालने नहीं देगी क्योंकि गांव में कोई फायदा होगा नहीं, और आना जाने में आवागमन भी नहीं होगा, इतना मटेरियल नहीं मिलेगा, प्रैक्टिकल नहीं लगता है। तो उन्होंने सोचा कि कलकत्ता में इसका प्रेस डालना चाहिए। तो कलकत्ता में गए, कलकत्ता में काली घाट नाम का स्थान है, वहां पर उन्होंने क्या किया, आ, प्रेस के लिए एक अर्जी दे दी कि मुझे प्रेस चाहिए और उसके लिए स्थान भी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि स्थान पहले चुन लीजिए, हम प्रेस की व्यवस्था कर देंगे। तो उन्होंने पुलिस से सहायता ली, पुलिस उनके फेवर में थे। तो पुलिस ने बोला हम कार्रवाई कर देंगे, दस दिन में ये कार्य हो जाएगा, इसका आपका प्रेस के छापने के लिए, मशीन के लिए हम अर्जी उर्जी लगा देंगे, पेपर बन जाएगा, आपको बस कितना करना, जमीन करना और पैसे लाने हैं। तो भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर छह फरवरी के दिन उनको एक स्थान मिला काली घाट में उन्नीस सौ तेरह में। और उन्होंने क्या किया, छत्तीस रुपए मासिक किराए के रूप में स्थान ले लिया। किराया जगह बड़ा नहीं था, चार पांच कमरे थे बस। उस स्थान में क्या किया और जाकर दस दिनों के बाद एक प्रेस खरीद के लाए, प्रिंटिंग प्रेस, और वहां पर वहां रख दिया। और बताते हैं कि वो एक साल कहीं नहीं गए, उसी काली घाट में रहे। और बताते हैं अप्रैल उन्नीस सौ तेरह को पहली छपाई की मशीन वहां पर लाई गई, अनुमति मिल गई उनको लाने के लिए, वहां पर रखे। और जैसी रखे तो भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर अपने शिष्यों को बुलाकर कहते हैं कि आज से ये प्रेस नहीं है, इसका नाम भागवत यंत्र है, इसका नाम दिया। तब क्यों? क्योंकि इसमें Srimad Bhagavatam या भगवान से संबंधित जो भागवत संबंधी चीजों को छापी जाएगी, इसलिए भागवत यंत्र कहलाया उसका नाम, पूरे जगह का नाम भी। तो उन्हें चैतन्य चरिता, देखिए कुछ ही महीनों में, लगभग सात महीने में उन्होंने कितने कितने ग्रंथ छापे, क्या स्पीड थी। चैतन्य चरितामृत का एक खंड छापा, अमृत प्रवाह भाष्य श्रील भक्ति विनोद ठाकुर की द्वारा टीका जो उनको छापा, अपना अनुभाष्य छापा, सारार्थ दर्शनी की टीका छापी, रसिक रंजन नाम का ग्रंथ भी छापा जो श्रील भक्ति विनोद ठाकुर का है, और कई, कई मैगजीन भी छाप दी उन्होंने। एक ही बार में इतनी सारी छाप दी, और वो छपाई का कार्यक्रम अभी आज भी चल रहा है, है ना। तो ये भागवत यंत्र है, इसका श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने हमारे बीच में ला के दिए और श्रील प्रभुपाद जी ने इसका भरपूर फायदा उठाया और ग्रंथों को बांटा, छापा और बांटा। उनकी इच्छा यही थी। और हमारे पास ऐसी सुविधा का अभी समस्या नहीं कि पैसे नहीं है, ग्रंथ नहीं छप सकते, प्रेस नहीं है, परमिशन लेना पड़ेगा, नहीं। लोग बुला रहे हैं कि हमारे पास आइए, हम आपके ग्रंथों को छापेंगे, है ना। तो इसलिए हमें प्रयास करना पड़ेगा और कुछ नहीं है। हमें यही प्रयास करना है जो हमारे ऑलरेडी हमारे पूर्ववर्ती आचार्यों ने सारा काम करके दे दिया, हमारे पास पहुंचा दिया, उनको लोगों तक पहुंचाना है। That's all. पका पकाया खीर बनी हुई है, लोगों को पहुंचाना है। तो कई बार ऐसे लोग बोलते हैं कि आप जब ग्रंथों को बांटते हैं, आप लोग का अनुभव भी होगा कि ग्रंथों को बांटने के दौरान आपसे ग्रंथ होते नहीं हैं तो हतोत्साहित हो जाते हैं। मुझे याद है मैं भी एक बार ग्रंथों को बांट रहा था गुड़गांव रथ यात्रा में, सुबह दस बजे से लेकर लगभग आठ बजे तक एक भी ग्रंथ नहीं हुआ। और मैं थक भी चुका था, तो मैं सोचा अब चले जाना चाहिए। और थोड़ी दूर गया, जाने लगा, सोचा मैं चले जाता हूँ, अब रथ यात्रा खत्म होने के पहले ही चले जाऊंगा। एकदम निराश हो गया। तो एक पुलिस ने मुझे पकड़ा, बोले कि हाँ ये क्या है? तो मैंने दिखाया ग्रंथ को, बोले ग्रंथ है, भगवत गीता बांट रहे हैं। बोले दिखाओ।
बोलते हैं किसकी परमिशन से बांट रहे हो? मतलब रथ यात्रा चल रहा है, सब बांट रहे हैं। उसने दूसरा भी दो बुक थी मेरे पास, दोनों ले लिया। बोलते जाओ। मैंने बोला भगवान ये क्या हो रहा है, सुबह से तो ग्रंथ बटा नहीं, और जो दो था वो भी ले गया। मतलब पैसे, मतलब पुलिस वाले से पैसा मांगते हो, चलो भगा दिया। तो मैं बड़ा दुखी हो गया, उदास होकर जाने लगा। फिर मैं सोचा चलो एक ग्रंथ किसी से ले लेता हूँ। मैं एक डिवोटी से इंग्लिश के एक भगवत गीता ली, वो बांटने के लिए आगे गया। वहाँ पे इंस्पेक्टर खड़ा था, इधर आओ जी, क्या बांट रहे हो, ये क्या कर रहे हो, रथ ही बहुत आगे जा चुकी थी। तो मैंने कहा कि मैं बुक को दे ही नहीं रहा था, पकड़ा हुआ था। बोला ये भी ना ले जाए कहीं। मतलब ग्रंथ बांट रहे हैं और ये खरीदना पड़ेगा आपको। तो बोला हाँ खरीदेंगे, पैसे देंगे, ऐसे क्यों बोल रहे हो? बोला वो आपके आदमी है ना, वो दो बुक्स ले लिए मेरा, पैसे नहीं दे रहे हैं। बोले अच्छा बुलाओ उनको। बोला इधर आओ सुनो जी, ये तुम इसके पैसे नहीं दे रहे हो? तो बोलते हाँ वो मैं, मैं, मैं देने वाला। तो बोलते इसके पैसे दो। और उस समय नाइन्टी रुपीज़ की आती थी। बोले इसको काम करो, दो के नहीं तीन के पैसे दो उसको। और अपनी भी किताब ली और तीन के भी बुक्स के पैसे दिए। इसलिए अंतिम में भगवान ने एक पुलिस के द्वारा ये बुक डिस्ट्रीब्यूशन करवा दिया। तो ऐसा होता है, भगवान आप प्रयास करते रहिए, आपका प्रयास कभी विफल नहीं होगा। हो सकता है कि हो सकता है मेरे साथ वो भी नहीं होता, लेकिन भगवान के खाते में तो प्रयास लिखा जा रहा है कि आपने सुबह से कितना प्रयास किया, कितने लोगों को अप्रोच किया, कितने लोगों को ग्रंथ को छूने दिया। भगवान इसका जरूर हेल्प करते हैं। एक बार की घटना है, ये राधा दामोदर विलास नाम का ग्रंथ है, दो मिनट में बताता हूं मैं। उसमें राधा दामोदर पार्टी होती थी, बुक्स बांटते थे, कई बसें होती थी। तो बसों को बांटते बांटते एक एन आर्बर नाम का मिशिगन में जगह है, शहर है, वहां पहुंचे। बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी के बाहर एक एग्जीबिशन लगा हुआ था, इंडियन मार्केट था, काफ़ी चीज़ें लगी हुई थी, शाम का समय था। तो भक्त लोग वहां जाके ना पार्क, बाहर पार्क में कीर्तन कर रहे थे। बोले यहाँ पर इंडियन चीज़ों के लिए इंक्लाइंड लोग आएंगे तो उनको ग्रंथ बांटेंगे, कीर्तन सुनाएंगे। तो वहाँ पर विष्णुजन स्वामी महाराज और अन्य भक्त भी वहाँ पर थे। तो वहाँ पर एक फैमिली आई, यंग कपल थे, वो आए और जाकर एक फ़ोटो देखते हैं कृष्ण का, कृष्ण रासलीला का फोटो है, राजस्थानी पेंटिंग है। उस पेंटिंग को देखकर तो वो गार्ड खड़ा था, काला सा होगा वहाँ, साउथ, साउथ अफ्रीकन होगा, वो खड़ा था। उससे पूछते हैं ये पेंटिंग क्या मुझे समझ नहीं आ रहा है। उस कपल ने पूछा, तो बोलते हैं ये कृष्ण, वहाँ नीचे लिखा हुआ था कि कृष्णा इंडियन गॉड, और बताते हैं कि ये नृत्य कर रहे हैं डेमसल्स के साथ, ऐसे कुछ लिखा था। और लिखा था कि ये स्वर्ग में आनंद उठाने वाले लोग भगवान हैं, ऐसा लिखा था। तो उनको समझ नहीं है, पूछे कौन है, बोले इस पेंटिंग के बारे में कुछ पूछो, मुझे कुछ नहीं पता, बाहर निकल लो, टाइम हो गया बंद करने का। तो धक्का देके उसको बाहर निकाल दिया। तो बाहर गया, लेकिन वो पेंटिंग को देख के बड़े आकर्षित हुए कपल, खासकर वो प्रभु थे खड़े, बहुत आकर्षित हुए। वो गए और देखिए कि बाहर आए तो उनको करताल की आवाज़ सुनाई दी, वो थोड़ा डिफरेंट करताल को आवाज़ लगा। तो बोले कहाँ से आवाज़ आ रही, चलते हैं। थोड़ा दूर जाते हैं, देखते हैं कि पार्क में एक संन्यासी बैठा है, सैफरन रोब पहना हुआ है, भारतीय मॉन्क के जैसा ड्रेस पहना है, पर है शरीर अमेरिकन। तो उनको और आश्चर्य हुआ, ये क्या ऐसे कैसे है। जाए पास में गए तो देखिए बहुत लोग कीर्तन, वो कीर्तन गा रहे हैं, विष्णुजन स्वामी थे, वो कीर्तन गा रहे थे, हरे कृष्ण मंत्र गा रहे थे, करताल बजा रहे थे। तो उनके पास गए तो उन्होंने थोड़े लगभग आधा घंटा कीर्तन करने के बाद छोटा स्पीच दिया। स्पीच देने के बाद उनको बुलाए और दोनों कपल को बुलाया, आइए। तो जब पास आए तो उन्होंने उनसे पूछा कि आप जानते हैं कि कृष्ण कौन है? बोले हाँ, मैं पूछना चाहता हूँ, वो फोटो था, मैं पूछ नहीं पा रहा था। तो कृष्ण के बारे में उनको बताना शुरू। फिर बोलते मैं तुम्हें बताता हूँ मेरे गुरु कौन है। गुरु के प्रभुपाद जी के बारे में बताना शुरू। प्रभुपाद जी के बारे में बताते उनको बड़ा आकर्षण हो गया प्रभुपाद जी के बारे में सुन के। इतने देर में क्या देखते हैं, सुबल स्वामी महाराज वहां से बगल से आते हैं। सुबल स्वामी महाराज के पैरों में जूते नहीं थे। तो बोलते हैं आपने अभी आधे घंटे मुझे बताया पूरे विश्व में घूम घूम के प्रचार कर रहे हैं और आपके पास जूते नहीं है, ऐसे कैसे हो सकता है? तो जूते कहाँ से आएंगे? बोले जूते कृष्ण देंगे। बोलते वही जो रासलीला करते हुए जो फोटो था वही बोले देते हैं, वो ब्लूज व्यक्ति। बोले हाँ वही देंगे। तो इतने देर में क्या हुआ, पांच मिनट के बाद अचानक से एक व्यक्ति आया और नए नए जूते लेकर, और कहता है व्यक्ति से कि जूते मेरे को आठ नंबर के आते हैं, इसलिए नौ नंबर का आ नहीं रहा, फिट नहीं हो रहा, आपको जूते चाहिए क्या? तो सुबल स्वामी महाराज बोलते हैं मेरे को नौ नंबर का जूता आता है, किसने भेजा? बोले पता नहीं किसने भेजा। तो बोलते वो ब्लूइश व्यक्ति ने भेजा, जो ब्लू कलर के हैं वो व्यक्ति ने भेजा होगा पक्का। तुरंत जूते पहने, बोले देखो कृष्ण दे रहे हैं, है ना। और उसके बाद वो व्यक्ति बोलते हैं कि मैं उनसे बातें करता रहा। बोला आप लोग यहाँ कहाँ रुके? बोले हमें रुकने का जगह नहीं है। तो बोले मेरा घर है, मेरी बिल्डिंग है, बहुत बड़ा बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग को कुछ महीनों बाद तोड़ने वाले हैं, उस घर से सब चले गए, मैं अकेले रहता हूँ अपनी पत्नी के साथ, तो आप उस घर में रह सकते हैं एक महीना, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ प्रचार कीजिए। उनके घर में गए, कुकिंग करके रहने लगे। जानते वो व्यक्ति कौन थे? इंद्रद्युम्न स्वामी महाराज थे। बाद में वो बहुत बड़े भक्त बने, सन्यासी बने। तो उनकी शुरू से इच्छा थी कि ऐसी मैं सन्यासी बनूं। तो देखिए आपको नहीं पता कि ग्रंथों को वितरण के दौरान कौन आगे जाकर कितना महान कार्य करने वाला है। समय हो गया है, समय मेरे पास कम है, और भी कई बातें लेकिन समय कम है। अगर आपको प्रश्न हो, प्रभु जी कुछ बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं। हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के श्लोक में जो तीन बातें बताई गई हैं कि एक तो कृष्ण के प्रति भक्ति होना चाहिए, दूसरा जीवों के प्रति दया होना चाहिए, और तीसरा अपने अंदर अकुंठ ज्ञान होना चाहिए। तो तीन चीज़ें हैं, हम्म, तीन चीज़ें हमें करना है। तो कृष्ण के प्रति भक्ति करनी है, तो ये पुस्तकों में आपको ये मिलेगी, कृष्ण के प्रति भक्ति मिलेगी। तो प्रभुपाद के ग्रंथों में जो है कृष्ण भक्ति भरी हुई है, है ना। तो कृष्ण भक्ति, तो ये पुस्तकें जो है अगर आप पढ़ते हैं तो आपको कृष्ण की भक्ति प्राप्त होती है। फिर दया जीवेशु, अब जीवों पर दया करनी है तो पुस्तक बांटो, तो पुस्तकों का वितरण करो। तो इन पुस्तकों के द्वारा जीवों के प्रति दया भी आपकी हो गई। तो ये तो बड़ी अच्छी व्याख्या की प्रभु जी ने कि जीवों पर सबसे बड़ी जो दया है वो यही है कि प्रभुपाद ग्रंथ बांटे जाएं। और फिर अकुंठ ज्ञान आत्मनि, अपने अंदर अकुंठ ज्ञान हो। अकुंठ ज्ञान ऐसा ज्ञान जो कुंठित ना हो कभी, है, कभी पराजित ना हो, कभी है, कम ना हो, है, कभी घटे नहीं, कभी मुड़े नहीं, है ना। तो ऐसा जो है ज्ञान अपने अंदर हो, तो वो भी ज्ञान जो है इन पुस्तकों में है। तो इन पुस्तकों से आपको अकुंठ ज्ञान भी प्राप्त होगा।
हरि हरि
भौतिक संसार का जितना ज्ञान सब कुंठित है, है ना, सब खत्म हो जाता है, बदल जाता है, कुछ भी वो जो रहती नहीं, स्थायी नहीं रहती। स्थायी ज्ञान जो है इन पुस्तकों के द्वारा मिलेगा, कृष्ण की भक्ति इन पुस्तकों के द्वारा मिलेगा, और जीवों पर दया भी जो है इन पुस्तकों के द्वारा ही प्राप्त होगी।
हरि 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 बोल।
हरि बोल। <laughs> हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की, निताई गौर प्रेमानंदे। एक सूचना है, प्लीज एक मिनट बैठ जाइए, सभी लोग बैठ जाइए, इंपॉर्टेंट सूचना है। आपको पता है कि his grace जीता मित्र प्रभु ग्रंथ को लिखते हैं, है ना। भगवान ने कहा, कितने लोग के पास है? बस दो ही है। तो प्रभु जी ने एक नया खंड प्रकाशित किया, दशम खंड, पुस्तक संख्या तेरह है, तेरह तेरहवीं किताब है। तो ये आप सब लोग ले सकते हैं क्योंकि आप लोग को फायदा होती है। भगवत गीता को अच्छे से समझना है तो इसमें भी कुछ बातें लिखी है, उदाहरण के साथ, कई कथाओं के साथ, कई व्याख्याएं भी हैं। तो ये प्रभु जी के द्वारा लिखित है। हाँ, कई लोग इसमें सभी किसी भक्त ने कहा दो है, तो इसमें ये लगभग दसम खंड है, लेकिन तेरह पुस्तक हो चुकी हैं। तो तेरह पुस्तक आप खरीदना चाहे अपने साथ रखें, इसको पढ़ें, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग भगवत गीता की हो सकती है। हाँ, ये तेरह है, मतलब सबका है, <laughs> आप लोग का है, ठीक है। तो आप लोग लेंगे, कितने लोग लेना चाहते हैं? तभी ये लाइब्रेरी में है, कहाँ बुक शॉप में आ गया आपके पास है? तो अभी बुक शॉप में आने वाला है, इसके पहले के तो सारे हैं, और जो लोग अभी ये लेना चाहते हैं तो ग्रेस जीता मित्र प्रभु से संपर्क कर सकते हैं और उनका आशीर्वाद लेके ले सकते हैं। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की, ग्रेस जीता मित्र प्रभु की, ताई गौर प्रेमानंदे। ये ना गदाधर प्रभु को दे दो, गदाधर पीछे।